अब ये जो जगह है वो तालाब नहीं रही है, एक मैदान के रूप में। बारिश होने की वजह से थोड़ा इसमें पानी ज़्यादा हो गया है, वरना ये एक मैदान बन चुका था।
सौंदर्यीकरण का नाम बस हुआ है, उसका काम कुछ भी नहीं हुआ है यहाँ। हाँ।
काफ़ी समय से लोग परेशान हैं। 2019 से सौंदर्यीकरण का काम दिया गया था ठेकेदार को। 2019 के बाद 20, 21, 22, 23, 24 करीब पाँच से छः साल हो चुके हैं और सौंदर्यीकरण का काम आप देख सकते हैं कुंड की, जहां पर पूजा सामग्री का विसर्जन किया जाता है। छोटे-मोटे विसर्जन काम के लिए इस जगह को बनाया गया स्थानीय लोगों के लिए, पर आप इसकी स्थिति देख सकते हैं कि कितनी बदतर हो चुकी है।
हम पचहत्तर हजार की आबादी के बीच के शीतला तालाब की ये स्थिति को देख करके क्षेत्रीय लोग का बहुत नाराज है।
इस पे जल्द से जल्द ध्यान दीजिएगा, वरना हम आसपास वाले आदमी आदमी जैसे भी है आंदोलन करने पे तैयार।
हाँ। कर, करेंगे।
नमस्कार, आप KPnews देखना शुरू कर चुके हैं और इस वक्त मैं गांव Supela में मौजूद हूं। गांव Supela के सबसे प्रसिद्ध और पुराने तालाब शीतला तालाब में मौजूद हूं मैं। बताया जाता है कि ये जो तालाब है आज़ादी से पहले का तालाब है और उस वक्त Supela एक गांव हुआ करता था। उस गांव के बीच ये एक तालाब था और इस तालाब में करीब छः से आठ वार्डों से लोग आया करते थे परंपरा मुताबिक नहावन करने के लिए और आम जीवन में जो इस तालाब से उनकी उपयोगिता होती थी उसके लिए आया करते थे। पर 2018 से आना बंद कर दिए थे क्योंकि 2019 से इस तालाब का गहरीकरण और सौंदर्यीकरण का काम शुरू किया जाना था, जिसके लिए नगर निगम ने कार्यदेश में अट्ठासी लाख रुपए पेश किया था। उसके बाद ठेकेदार को काम दिया गया। ठेकेदार के मुताबिक बताया जा रहा है कि इस तालाब में करीब 77 लाख रुपए का काम हो चुका है। आप इस तालाब की जो दशा है, इस तालाब का जो सौंदर्यकरण है इस वक्त आप देख सकते हैं, विजुअल में देख रहे होंगे और उससे अनुमान लगाइए कि 77 लाख रुपए कहाँ खर्च हुआ हुआ है। इस सौंदर्यीकरण में जो काम है वो बहुत सारे काम थे, जिसमें से एक दो काम मैं आपको गिना दे रहा हूँ। काम ये था कि ब्रिज बनाना था पूजा करने के लिए, लोग आना जाने के लिए, और शिवलिंग बनाना था। आप मेरे ठीक पीछे देख सकते हैं ब्रिज बनाया गया है, शिवलिंग भी बनाया गया है और इसके साथ ही जो इसमें एक और प्रमुख काम था इस तालाब के लिए वो था कुंड बनाना, जिसमें पूजा सामग्री और छोटे-मोटे विसर्जन के लिए यहाँ आम स्थानीय लोगों के लिए वो कुंड बनाना था। कुंड भी जस्ट आप मेरे पीछे देख सकते हैं, उसकी भी जो दशा है वो इस विजुअल में आप देख सकते होंगे, आप वीडियो में चल रहा होगा उसकी दशा क्या है। और आपको बता दूं कि करीब काफ़ी समय से लोग परेशान हैं। 2019 से सौंदर्यीकरण का काम दिया गया था ठेकेदार को। 2019 के बाद 20, 21, 22, 23, 24 करीब पाँच से छः साल हो चुके हैं और सौंदर्यीकरण का काम आप देख सकते हैं। सौंदर्यीकरण का काम इतना अच्छा हुआ है कि ये आप देख सकते हैं हरा भरा नज़ारा है, पानी आप देख सकते हैं पानी की स्थिति क्या है। अब यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं, अब यहाँ पर नहावन तो छोड़िए, यहाँ पर सिर्फ मछली मारने आते हैं इस उम्मीद से कि एक दो मछली मिल जाए। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि जब ठेकेदार से इस पे सवाल किया गया कि 77 लाख रुपए कहाँ खर्च हुए हैं और आप उसका डाटा दीजिए और जल्द से जल्द इसका काम करिए, और इसके लिए ठेकेदार के ऊपर नोटिस भी जारी किया गया, उनसे जवाब भी मांगा गया और आर्थिक दंड भी उनको दिया गया, फिर भी काम अभी तक रुका हुआ है। यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनका क्या कुछ कहना है उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि काफ़ी पुराना तालाब है, लोगों की इस तालाब से आस्था भी जुड़ी हुई है। तो कोशिश करेंगे कि स्थानीय लोगों की क्या परेशानी इस तालाब को लेकर, वो क्या सोचते हैं इस तालाब को। लगातार इसमें जो सौंदर्यीकरण का काम है वो अब तक रुका हुआ है, ठीक है, जिसमें लाइटिंग की व्यवस्था की जानी थी। लाइटिंग की व्यवस्था के बाद यहाँ का जो गेट है वो गेट देना था, स्वागत गेट देना था, स्वागत गेट देने के बाद रंग रोगन करना था, पचरी बनाना था, मगर व्यवस्था क्या है आप देख सकते हैं। अब ये जो जगह है वो तालाब नहीं रही है, एक मैदान के रूप में। बारिश होने की वजह से थोड़ा इसमें पानी ज़्यादा हो गया है, वरना ये एक मैदान बन चुका था। लोग यहाँ पर, कुछ आम लोगों की भी गलती है जो स्थानीय लोग हैं यहाँ पर कचरा वगैरह डालते हैं। बताया जा रहा है कि नगर निगम की जो गाड़ी है वो भी आती है और यहाँ पर कचरा डंप करके चले जाती है। तो सारी व्यवस्था जो है, कितना सौंदर्यीकरण का काम हुआ है, कितने यहाँ पर यहाँ की चीज़ों को व्यवस्थित की गई है, आप नज़ारा देख सकते हैं और विजुअल में भी चल रहा होगा। आप कैमरे में देख रहे होंगे कि वो मवेशियों को नहला रहे हैं। इस तरह के कामों के लिए भी नगर निगम को पत्र दिया गया है और नगर निगम ने आदेश दिया अपने तरफ से कि धर पकड़ किया जाए, जो भी खुले में इस तालाब में मवेशियों को भेज दे रहे हैं, चला रहे हैं या नहला रहे हैं, उनकी धर पकड़ की जाए। उसके बाद ही इस तालाब का पानी जो है वो साफ़ हो पाएगा और इसका काम किया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। और ठीक है, मेरे बाजू में देख सकते हैं कि ये कुंड है। वीडियो में, शुरुआती वीडियो में मैंने जिस तरह से बात की कुंड की, जहाँ पर पूजा सामग्री का विसर्जन किया जाता है, छोटे-मोटे विसर्जन काम के लिए इस जगह को बनाया गया स्थानीय लोगों के लिए। पर आप इसकी स्थिति देख सकते हैं कि कितनी बदतर हो चुकी है। और कुछ गुजारिश ऐसे भी हैं क्योंकि इसमें नारियल वगैरह, माला वगैरह तो दिख रहा है, पर इसमें बहुत सारे डिस्पोजल, पानी पाउच के बॉटल और भी जो घरेलू चीज़ें होती है वो भी इसमें पड़ा हुआ है। कम से कम स्थानीय लोगों की इतना थोड़ा समझदारी होना चाहिए कि ये कुंड किस लिए बनाया गया है, पूजा सामग्री के विसर्जन के लिए बनाया गया है, तो इसमें घरेलू जो सामान कचड़े हैं वो ना डालें, कूड़ा करकट ना डालें इसमें। इस चीज़ का उन्हें थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। बाकी इसमें हम स्थानीय लोगों से भी बातचीत करेंगे। तालाब की स्थिति, हम इससे करीब छः से सात महीना पहले भी यहाँ पर आए हुए थे इस तालाब के बारे में देखने के लिए। ये हमेशा इस तालाब के बारे में पेपरों में, अखबारों में, न्यूज़ चैनलों में चल रहा है कि क्योंकि ये सबसे पुराना तालाब है, बहुत सारे लोगों की आस्था इस तालाब से जुड़ी हुई है।
उसके बाद भी इस तालाब का जो सौंदर्यीकरण का काम है वो नहीं किया जा रहा है। बाकी स्थानीय लोगों से बातचीत करते हैं, वो क्या समझ पा रहे हैं इन सब सारी चीज़ों को लेकर, आइए जानते हैं। तो आप मेरे साथ ये देख सकते हैं कुछ स्थानीय लोग भी हैं, बच्चे भी हैं जो यहाँ वो बता रहे हैं, ऑफ कैमरा बता रहे हैं कि भैया हम लोग यहाँ नहाने आते थे, अब नहीं आ पाते हैं क्योंकि आप तालाब की स्थिति देख सकते हैं। तो भैया भी हैं यहाँ पर रहते हैं, बाजू में ही तालाब के इस तरफ रहते हैं। भैया जो स्थिति है, बताया जा रहा है कि सतहत्तर लाख रुपए का काम हो चुका है इसमें, आपको लग रहा है?
सत्तर लाख का काम तो नहीं हुआ है भैया, मैं सीधा बता रहा हूँ आपको।
नहीं
और ये हालत देखिए तालाब का, आप खुद ही देख लीजिए, कैमरामैन को बताऊंगा आप दिखाइएगा कि इसमें सत्तर लाख रुपए कुछ इन्वेस्ट
जी।
काम नहीं हुआ
नहीं हुआ है। आसपास के जो भी जनता है, निवासी हैं, ये परेशान हैं।
हम्म। जी।
इसलिए परेशान हैं क्योंकि आने वाले समय में कि जल जो
भरेगा हम जी।
भरेगा इससे गंदगी फैलेगा, गंदगी फैलेगा, कचरा हो गया।
भरेगा, जो भी है, इसमें गंदगी फैलेगा। नहाने का सुविधा था जिसके पास नहीं है, जो आजकल गरीब आदमी है, जैसे तालाब में अपना नहाते जैसे भी जो भी करते थे, अब उसको बीमारी का वो होगा लक्षण, तो उसका कौन के देखभाल करेगा।
नहाते थे लोग। हाँ हाँ। कौन
और मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जो भी प्रशासन है इस पर जल्द से जल्द ध्यान दीजिएगा,
हम्म।
डाल दीजिए।
वरना हम आसपास वाले आदमी आदमी जैसे भी है आंदोलन करने पे तैयार।
हाँ। कर करेंगे।
ठीक है, आप भी बताइए भी, आप भी स्थानीय हैं, आसपास के लोग हैं, जिस तरह की स्थिति
जी जी।
आप भी रहते हो भैया?
बताई जा रही है, अट्ठासी लाख रुपए इस, इसके सौंदर्यीकरण के लिए पास किया गया है, जिसमें सतहत्तर लाख रुपए ठेकेदार बोल रहा है कि मैंने खर्च कर दिया है।
जी।
आपको दिख रहा है क्या स्थिति है?
नहीं, इसमें कुछ नहीं दिखा है सर जी, इसमें सतहत्तर लाख जैसा कुछ काम नहीं हुआ है, खाली बस वो एक ठो को बना दिया है, एक ठो भोलेनाथ का मंदिर बैठाया गया है यहाँ पे, और उसके अलावा कुछ नहीं, खाली बस एक गड्ढा खोद दिया गया है और पूरा देखिए कचरा भरा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे कुछ काम नहीं हुआ है।
जी। जी जी।
यहाँ के लोग अभी भी परेशान है, ना नहा सकते हैं ना कुछ कर सकते हैं। गंदा पानी में कौन नहाएगा बताइए?
कौन नहाएगा? सही बात भाई का सही बात।
हैं, यहाँ पे कोई नहा नहीं सकते हैं, गंदा पानी में कौन नहाएगा? ये कीटाणु फैलने का एक जरिया बन गया एक, कि यहाँ पे आसपास, हाँ, गाय भैंस नहला रहे हैं, आसपास का एरिया यहाँ नहाने नहीं आ सकते। और यहाँ अगर पानी जमा रहेगा, ऐसा कचरा जमा रहेगा तो पूरा कीटाणु फैलेगा, मलेरिया हो गया, टाइफाइड हो गया, दुनिया भर का बहुत सारे ऐसे बीमारी हैं जो आसपास के एरिया में फैलेगा। इसका इलाज कौन करवाएगा, है ना?
सही बात।
तो इसके लिए कुछ ना कुछ सुविधा करे कि इसको, हाँ जी जी नहीं नहीं नहीं, कुछ
जी। बताया जा रहा था कि जैसे लाइट हो गया और रंग रोगन हो गया, गेट के, ये कुछ भी सुविधा अभी तक नहीं दी गई है।
अभी तक नहीं कुछ कोई कोई सुविधा नहीं है, कोई सुविधा नहीं है।
भी नहीं, कुछ भी नहीं, कोई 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 सुविधा यहाँ पे नहीं मिला हुआ है सर, कुछ भी सुविधा नहीं मिला।
ये ये, ये नज़ारा देख रहे हैं आपको?
ये पूरा खा मुरुम निकाल के भी यहाँ से बेचा गया है।
मुर्रम निकाले हैं बस मुर्रम निकाला है बस और कुछ नहीं।
हाँ, मुरुम निकाल के भी यहाँ से बेच दिया गया है और उसके अलावा कुछ नहीं हुआ यहाँ पे।
मतलब गहरीकरण का काम कर भी दिया गया पर उसमें कोई सुधार नहीं।
हाँ हाँ, सुधारतन मतलब कुछ नहीं किया, मतलब सौंदर्यीकरण का नाम बस हुआ है, उसका काम कुछ भी नहीं हुआ है यहाँ पर।
कुछ भी नहीं देखो
हाँ
पहले अच्छा दिखता था इससे।
कचरा इसमें कचरा बोलते हैं।
हाँ, इससे पहले तो और अच्छा दिखता था, लेकिन अभी तो और बेकार हो गया है ये।
बेकार हो गया ये।
देखो इतना कचरा हो गया, अभी तक कोई देखने नहीं आया है, पार्षद हो जो भी हो, यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ है।
निगम के लोग या कोई नहीं आता है यहाँ पर।
कोई भी, कोई निगम का आदमी कोई नहीं आया है अभी तक, देखने के लिए भी नहीं आया कि कितना गंदा पानी है, क्या है, कैसा करना है, इसको कोई देखने नहीं आया, बस और कुछ नहीं कर रहे हैं सर।
बस लोग आ रहे हैं पूछ रहे हैं बस और कुछ नहीं और कुछ नहीं है बस।
हाँ।
ठीक। तो आप देख सकते हैं स्थानीय लोगों ने बताया कि क्या स्थिति इस तालाब की, और एक जन तो ये भी बता रहे हैं कि इससे पहले और अच्छा दिखता था तालाब, अब इसकी स्थिति और ख़राब हो चुकी है कि ठेकेदार ने जिस तरह से बोला है कि सतहत्तर लाख रुपए का काम हो चुका है, वो सतहत्तर लाख रुपए का काम आप देख सकते हैं।
इतना बस है।
निगम ने अट्ठासी लाख रुपए इसके लिए पेश किया है। अब कितना काम होता है और कब तक होता है ये इंतज़ार रहेगा।
देखिए, पूर्व में 2017 में तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी के द्वारा क्षेत्रीय विधायक स्वर्गीय विद्यारतन भसीन जी के मांग पत्र पर 150 लाख डेढ़ करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई थी, जिसमें तालाब का गहरीकरण और तालाब का सौंदर्यीकरण का कार्य किया जाना था। निविदा के बाद पूरे नगर निगम के आंखों के सामने से वहां से लाख हजारों ट्रक मुरुम बेचा गया, पर किसी भी प्रकार का कोई भी उनमें हस्तक्षेप नहीं किया गया और ये स्थिति में बदतर स्थिति कर दी है कि पूरे तालाब की कहीं पे 20 फीट, कहीं पे 15 फीट, कहीं पे 18 फीट की खुदाई कर दी गई। आज वह तालाब माँ शीतला का घाट लगभग पचहत्तर हज़ार की आबादी के बीच का यह तालाब है, जिसमें डेढ़ करोड़ की लागत से कार्य किया जाना था, पर हमारे नगर निगम के इंजीनियरों की कार्यों को ध्यान में रखते हुए ऐसा कार्य किया गया कि जिसकी लापरवाही का भेंट चढ़ा यह तालाब। आज chhattisgarh की एक परंपरा है कि नहावन, चाहे चिकन पॉक्स जिसको माता बोलते हैं, इतने बड़े क्षेत्र के बीच में शीतला माता के दरबार में सभी जाते हैं, चाहे वर विवाह का कार्य हो, चाहे ज्योत विसर्जन जैसे तमाम प्रकार के कार्यक्रम पचहत्तर हज़ार की आबादी के बीच के शीतला तालाब की ये स्थिति को देख करके क्षेत्रीय लोग का बहुत नाराज़ है। और पूरे क्षेत्र में जिस प्रकार से वहाँ कुंड बनाया दिख रहा है और जिस प्रकार से तालाब है, जिससे क्षेत्र के पानी एरिया में गंदा पानी भी सीपेज होना चालू हो गया है, जो निश्चित कहीं ना कहीं दुर्भाग्यजनक है। और इसकी शिकायत स्वयं मैं माननीय जिलाधीश जिला durg को और नगर निगम के आयुक्त को मैंने की है। ऐसा विश्वास है कि माननीय विष्णुदेव साय की सरकार, माननीय अरुण जी और माननीय रिकेश सेन जी, माननीय सांसद विजय बघेल जी और हम सभी पार्षदों के द्वारा निरंतर प्रयास अब सफल हो जा होगा, ऐसा मानना है। लेकिन जिम्मेदारी नगर निगम की बनती है, नगर निगम को इसकी जिम्मेदारी का पालन करना चाहिए था, जो नहीं किया। अब हमको राज्य सरकार से निवेदन करना पड़ेगा कि आप इस तालाब की रूपरेखा बना करके इसको सुसज्जित और जैसे बाकी सब तालाब सुंदर बनाए गए हैं, वैसे ही ये पुरानी बस्ती 500 साल का जो तालाब है, ये अपने विकास की बाट जो रहा है। आग्रह करेंगे अपने मंत्रियों से, अपने विधायकों से, अपने सांसद से।
बताया जा रहा है कि जो ठेकेदार को, जिस ठेकेदार को काम दिया गया था, निगम की तरफ से उसे नोटिस भी जारी किया और उसे आर्थिक दंड भी लगाया गया, उसके बाद भी काम में कोई।
देखिए, आर्थिक दंड और नोटिस ये नगर निगम की आंख मिचौली वाला खेल है।
नोटिस देने के तत्पश्चात क्या नगर निगम के अधिकारियों ने उन्हें उस कार्य की पुनः निविदा करवाई? आज सत्रह से लेकर के आज चौबीस हो गया, सात आठ साल हो गए, ऐसा कौन सा ठेकेदार है जो वह कार्य कर रहा है? तो नगर निगम के अधिकारी, नगर निगम के जिम्मेदार लोग इस चीज़ के लिए बहानाबाजी ना करें। जिम्मेदारी लिए थे, जिम्मेदारी से पीछे हट रहे हैं और निश्चित भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा है वो तालाब।
और ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं इस उम्मीद के साथ कि जल्द से जल्द ये तालाब बन जाए, क्योंकि ये इस शहर का सबसे पुराना तालाब है। इस तालाब से बहुत से लोगों की आस्था जुड़ी हुई है और सबसे पुराना तालाब है। तो इस चीज़ का ख्याल रखा जाए और जल्द से जल्द इस जो भी इसका अधूरा काम बचा हुआ वो किया जाए, ताकि जो आने वाले समय है बरसात का, इससे बीमारी लोगों को, आसपास के लोगों को ना फैले। और जो उनकी उपयोगिता होती है नॉर्मली, जो दिन भर में जो उनकी उपयोगिता होती है, चाहे कपड़ा धोने को लेकर हो, विसर्जन को लेकर, तमाम सारी चीज़ें हैं। और अभी त्यौहार भी शुरू होना शुरू होने वाला है, गणेश पूजा है, बहुत सारी चीज़ें हैं।
हाँ जी जी अभी गणेश विसर्जन आने वाला है।
तो उस, इस सब सारी चीज़ों को देखते हुए जल्द से जल्द जो भी इसका काम रुका है वो किया जाना चाहिए। बाकी इसमें आगे क्या कुछ अपडेट रहेगा हम लगातार आपको दिखाते रहेंगे। देखते रहिए KPnews. शुक्रिया।